पाठ सोलह, मुहावरे एवं लोकोक्तियाँ। मुहावरे विशेष अर्थ रखते हैं। वाक्यों में इनके प्रयोग करने से हमारे वाक्य प्रभावशाली बन जाते हैं। रचना कार्यों में हम पत्र लेखन, अनुच्छेद लेखन, कहानी लेखन, निबंध लेखन आदि में मुहावरेदार शैली से अभिव्यक्ति को प्रभावी बना सकते हैं। निम्नलिखित वाक्यों को ध्यान से पढ़िए। एक, अमेरिका ने लादेन और तालिबान को खत्म करने के लिए कमर कसी। दो, पाकिस्तान सरकार के आतंकवादियों से संबंध की पोल खुल गई। रंगीन शब्दों के प्रयोग से स्पष्ट है कि मुहावरे पदबंध में होते हैं। इनका सामान्य अर्थ ना होकर विशेष अर्थ है। इनके प्रयोग से वाक्य प्रभावशाली बन गए हैं। अपने वाक्यों को प्रभावशाली बनाने के लिए हम इनका प्रयोग करते हैं। कुछ प्रचलित मुहावरे व उनके अर्थ एवं प्रयोग। मुहावरा, अर्थ, वाक्य। अंधे की लकड़ी, असहाय व्यक्ति का एकमात्र सहारा। राजेश अपने माता पिता के लिए अंधे की लकड़ी है। दो, अंगूठा दिखाना, साफ़ इनकार कर देना। मैंने श्याम से उसकी किताब मांगी तो उसने अंगूठा दिखा दिया। तीन, ईंट से ईंट बजाना, नष्ट भ्रष्ट कर देना। भारतीय सैनिकों ने कहा कि हम शत्रु की ईंट से ईंट बजा देंगे। चार, उल्टी गंगा बहाना, नियम के विरुद्ध कार्य करना। नौकरों के सामने गिड़गिड़ाकर उल्टी गंगा मत बहाओ। पाँच, कमर कसना, तैयार होना। आतंकवाद को खत्म करने के लिए सभी ने कमर कस ली है। छह, खरी खोटी सुनाना, बुरा भला कहना। आपस में खरी खोटी सुनाकर अपने आप को छोटा क्यों बना रहे हो? सात, घुटने टेकना, हार मान लेना। इस तरह घुटने टेकने से काम नहीं चलेगा। यह लड़ाई तो लड़नी ही होगी। आठ, टांग अड़ाना, बेकार में दखल देना। बड़ों की बातों में छोटों का टांग अड़ाना अच्छी बात नहीं। नौ, डूब मरना, अधिक लज्जित होना। जो हालात तुमने अपने माता पिता के लिए खड़े किए हैं, उसके लिए तुम्हें डूब मरना चाहिए। दस, चकमा देना, धोखे में डालना। व्यापारी चकमा देकर अपना सामान बेचकर चला गया। ग्यारह, घी के दिए जलाना, अधिक खुशी मनाना। अत्याचारी राजा के मरने पर प्रजा ने घी के दिए जलाए। बारह, चल बसना, मर जाना। राजेंद्र के दादाजी चल बसे। तेरह, चेहरे पर हवाइयाँ उड़ना, बहुत घबरा जाना। चोरी करते हुए पकड़े जाने पर मोहित के चेहरे पर हवाइयाँ उड़ने लगीं। चौदह, घड़ों पानी पड़ना, लज्जित होना। अपनी चोरी पकड़ी जाने पर राधिका पर घड़ों पानी पड़ गया। पंद्रह, लोहे के चने चबाना, बहुत मुसीबतों का सामना करना।
अकबर को राणा प्रताप से टक्कर लेते समय लोहे के चने चबाने पड़े। लोकोक्तियाँ, अर्थ तथा वाक्य प्रयोग। लोकोक्ति का अर्थ है लोगों द्वारा कही गई उक्ति या कथन। लोगों में प्रचलित उक्तियाँ ही लोकोक्तियाँ कहलाती हैं। लोकोक्तियाँ सदैव स्वतंत्र रूप से प्रयोग की जाती हैं। इनका प्रयोग अधिकतर वाक्य के अंत में किया जाता है। मुहावरों के समान ये भी अपने रूढ़ अर्थ को नहीं छोड़ती। वाक्य में प्रयुक्त होने पर भी इनका वही अर्थ रहता है जो पहले से चला आ रहा है। अतः लोगों द्वारा कही गई उक्ति जिसका प्रयोग स्वतंत्र रूप से किया जाता है, लोकोक्ति कहलाती है। कुछ प्रचलित लोकोक्तियाँ तथा उनका वाक्यों में प्रयोग। एक, अंधा क्या चाहे, दो आँखें। बिना प्रयास इच्छित वस्तु की प्राप्ति हो जाना। रोहित बहुत दिनों से कार लेने की सोच रहा था। अकस्मात लॉटरी में कार निकल आई। यह तो वही बात हुई, अंधा क्या चाहे, दो आँखें। दो, जैसी करनी वैसी भरनी। बुरे काम का परिणाम बुरा ही होता है। लाला जी ने रिश्वत की कमाई तो बहुत खाई, परंतु छापा पड़ने पर अब जेल की चक्की पीस रहे हैं। सच ही तो है, जैसी करनी वैसी भरनी। तीन, एक पंथ दो काज, एक काम से दोहरा लाभ। मिहिर अपने ऑफ़िस के काम से हरिद्वार गया था और गंगा नहाकर भी आ गया। इसे कहते हैं एक पंथ दो काज। चार, दूर के ढोल सुहावने। दूर की वस्तु अच्छी लगती है। घर बैठकर तो मेले में घूमने का बहुत मन करता है, मगर जब वहाँ जाते हैं तो भीड़ भाड़ धक्का मुक्की से परेशान हो जाते हैं। ये तो सच ही है, दूर के ढोल सुहावने। पांच, घर का भेदी लंका ढाए, आपसी फूट से हानि होना। रावण की हार का कारण ही यही था कि रावण का भाई विभीषण राम के साथ मिल गया था। सच ही है, घर का भेदी लंका ढाए। छह, ऊँची दुकान फीका पकवान, प्रसिद्धि के अनुरूप ना होना। सोहनलाल का नाम तो बहुत सुना था, पर मिठाई खाई तो एकदम बेकार थी। यह तो वही बात हुई, ऊँची दुकान फीका पकवान। सात, ढाक के तीन पात, सदा एक सी हालत में रहना। गरीबी रमेश का पीछा ही नहीं छोड़ रही, इसलिए वह जीवन में प्रगति नहीं कर पाता। उसकी हालत सदा ढाक के तीन पात जैसी रहती है। आठ, एक अनार सौ बीमार, एक ही वस्तु के अनेक चाहने वाले। क्लर्क के दस पदों के लिए पचास हज़ार से भी अधिक आवेदन पत्र आए। यह देख अधिकारी ने कहा, एक अनार सौ बीमार।
नौ, ना रहेगा बाँस, ना बजेगी बांसुरी। झगड़े को जड़ से ही नष्ट कर देना। सोहन अपने पिता की बात ना मानकर हर वक्त तेज स्कूटर चलाता था। एक दिन गुस्से में आकर उन्होंने स्कूटर ही बेच दिया और कहा, ना रहेगा बाँस, ना बजेगी बांसुरी। दस, नाच ना जाने आँगन टेढ़ा। अयोग्यता का दोष दूसरे पर डालना। सरिता को ढंग से गाना तो आता नहीं था और कहने लगी कि क्या गाऊं, माइक ही खराब है। यह तो वही बात हुई, नाच ना जाने आँगन टेढ़ा। ग्यारह, अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। समय बीत जाने पर पछताना व्यर्थ है। पहले तो सुमित ने पढ़ाई नहीं की और तनिक भी ध्यान नहीं दिया। अब परीक्षा परिणाम बुरा आने पर रोने का कोई लाभ नहीं है, क्योंकि अब पछताए होत क्या जब चिड़िया चुग गई खेत। बारह, थोथा चना बाजे घना, गुण कम दिखावा अधिक। गौरव बार बार शून्य पर आउट हुआ है। इस बार थोड़े से रन बनाने पर सबको बताता फिर रहा है। किसी ने सच ही कहा है, थोथा चना बाजे घना। तेरह, जाको राखे साइया मार सके ना कोई। ईश्वर जिसका रखवाला हो उसे कोई भी हानि नहीं पहुँचा सकता। उत्तराखंड में प्राकृतिक आपदा के बाद भी बहुत लोगों की जानें बच गईं, क्योंकि जाको राखे साइया मार सके ना कोई। चौदह, कंगाली में आटा गीला। मुसीबत में और मुसीबत आना। रमेश की नौकरी तो पहले ही छूट चुकी थी, अब घर में चोरी हो गई। यह तो वही बात हुई, कंगाली में आटा गीला। पंद्रह, आ बैल मुझे मार, मुसीबत मोल लेना। कुत्ते को पत्थर मारोगे तो तुम्हें ही काटने को आएगा। यह तो वही बात होगी, आ बैल मुझे मार। आओ दोहराएँ। मुहावरे वे वाक्यांश होते हैं जो स्वतंत्र रूप से प्रयोग नहीं किए जाते। वे वाक्य में प्रयुक्त होकर अर्थ देते हैं। मुहावरे भाषा को रुचिपूर्ण तथा प्रभावशाली बनाते हैं। मुहावरे ज्यों के त्यों प्रयोग किए जाते हैं। उनके स्थान पर पर्यायवाची शब्दों का प्रयोग नहीं किया जाता। लोकोक्ति दो शब्दों से बना है, लोक जमा उक्ति। मुहावरा वाक्यांश होता है, जबकि लोकोक्ति अपने आप में एक पूर्ण वाक्य है। दोनों ही अपना शाब्दिक अर्थ न देकर रूढ़ी अर्थ यानी पहले से चला आ रहा है वही देते हैं। मानव के अंगों के आधार पर बहुत से मुहावरे बने हुए।